Hello everyone, welcome once again to Tpoint Academy. मैं शुभम पांडे एक बार फिर से आपके सामने। आई होप आप सभी लोग काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं people as a resource economics chapter 2 class 9th। उसमें आज का टॉपिक जो है, हमने स्टोरी ऑफ शाकाल एंड विलास और इंट्रोडक्शन का पार्ट देख लिया है। आज हम पढ़ेंगे quality of population, कि पॉपुलेशन की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, किस तरह की पॉपुलेशन एक कंट्री को रिक्वायर्ड है, मतलब हम और आप क्या क्वालिटी हमारी होनी चाहिए कि हम कंट्री के लिए एज अ रिसोर्स बने, फैमिली के लिए एक रिसोर्स बने, rather than become the liability. तो quality of population कैसे चीज सही होगी सर? quality of population की बात करें तो ये डिपेंड करती है, पहले तो लिटरेसी रेट कितना है कि आप कितने पढ़े लिखे हैं, जिसका मतलब सीधी बात है education. तो दो तरह की लिटरेट एंड हेल्दी पॉपुलेशन, ठीक है। तो हेल्थ ऑफ अ पर्सन भी दिखाता है कि उसके लाइफ एक्सपेक्टेंसी, मतलब कितने साल जिएगा, उतने साल अगर अच्छा पर्सन जिएगा, टेक्निकल पर्सन जिएगा तो उतना रिसोर्सफुल होगा, और उसकी स्किल का फॉर्मेशन कैसे होगा। कहीं ऐसा तो नहीं किताब में पढ़ के बैठा हुआ है, उसको प्रैक्टिकल नॉलेज कुछ नहीं है, ग्राउंड रियलिटी से उसका कोई लेना देना ही नहीं है। तो ये चीज़ें आपको देखनी है, ठीक है। अगर इलिटरेट एंड अनहेल्दी पॉपुलेशन है तो ये लायबिलिटी है इकोनॉमी के लिए, और अगर वही लिटरेट और हेल्दी है तो वो क्या है, एसेट है। तो दुनिया को भाई चाहिए क्या, एसेट। लेकिन ये काम कहीं ना कहीं जिम्मेदारी सरकार की भी है कि कैसे अपनी पॉपुलेशन को हेल्दी और लिटरेट बनाया जाए। क्यों? क्योंकि सबके पास उतने एक्सेस नहीं है। तो अब हम चलेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या सरकार ने कदम उठाए हैं वैसे बनाने के लिए। तो भाई ठीक है, तो education की बात करते हैं तो करंट में education का हाल क्या है। जैसे कि सबसे बढ़िया एक बहुत ब-, बड़ा इंपॉर्टेंट इनपुट देता है education किसके लिए। हमने शाकाल की स्टोरी में देखा कि उसने अच्छी पढ़ाई की और इसलिए उसकी लाइफस्टाइल बेटर थी और वो एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स बना। वहीं विलास के साथ ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि अगर आपकी education अच्छी है तो आप ज़्यादा अर्न करने वाले हो, और अगर आप ज़्यादा अर्न करने वाले हो तो आपकी अर्निंग नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूट होती है। तो पर पर्सन अगर पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है, पर पर्सन इनकम बढ़ रही है, इसका मतलब नेशनल इनकम बढ़ रही है। देखिए, अगर मैं कहूं कि इंडिया फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, प्रॉब्लम ये नहीं कि इंडिया फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, प्रॉब्लम ये है कि क्या ये जो फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बनी है, कहीं ऐसा तो नहीं है ना कि टॉप कुछ बिजनेसमैनों के पैसे से ही ये प-, पहुंच गई। अब गिने चुने 10 लोगों के पास देश का अगर 80% पैसा हो जाए और 20% लोगों के पास अस-, अ, और 80% लोगों के पास केवल 20% पैसा बचे आम जनता के पास, तो ऐसे में अगर इंडिया नंबर 1 इकोनॉमी भी बन जाए तो कोई खास मतलब नहीं होगा।
क्योंकि हमें क्या चाहिए, हर एक इंसान की इनकम का लेवल बढ़ना चाहिए, हालांकि धीरे धीरे बढ़ रहा है नो डाउट। चलिए, enhance the cultural richness. Once you are wealthy, you have a wealth and you have a healthy body and healthy mind, तब आप अपने कल्चर, कल्चर में होने वाले प्रोग्राम्स, उसकी, अ, एथिक्स को अच्छे से समझते हैं और एक नया कल्चर डेवलप होता है लोगों के बीच में, एक अलग तरह की बॉन्डिंग होती है और गवर्नमेंट सफिशिएंसी भी बढ़ती है, सरकार भी अच्छी तरह से चलती है। अगर जैसे कि देखिए दो तरह के, एक आपके पास छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स खत्म हो, आपके पास education है, आपके पास हेल्थ है, तो क्या होगा, हेल्थ में सरकार का पैसा कम लगेगा, education में हायर education की तरफ या नई टेक्नोलॉजी टेक्निकल education की तरफ गवर्नमेंट जा सकती है। प्लस आप गवर्नमेंट को टैकल कर सकते हो, politician can't, uh, handle you, you will handle the politician. मतलब वो, uh, अनएजुकेटेड पर्सन को कुछ भी पढ़ा के चला गया, जी हुजूर जिंदाबाद कर दिया, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो गवर्नमेंट भी अच्छे से चलेगी क्योंकि सरकारें हमसे बनती हैं, हम सरकार से नहीं। चलिए, तो स्टेप्स क्या लिए गए थे education में, जो भी प्रीवियस गवर्नमेंट रही हैं उनके क्या स्टेप्स हैं। Provision are made for providing universal access, retention and quality in elementary education with a special emphasis on girl. तो सबसे पहले हमने देखा कि जेंडर वाइज गर्ल्स education पे अर्लियर टाइम पे काफ़ी बैन था। तो पहले तो ये हुआ कि जो 50% अप्रॉक्स पॉपुलेशन में कंसिस्ट करती हैं उनको मेन स्ट्रीम में लाया जाए, और उनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए गर्ल्स की education पे काफ़ी सारे फंडिंग्स दिए गए, स्कॉलरशिप्स निकाले गए, स्कीम निकाली गई कि इस लालच में ही सही लेकिन लोग लड़कियों को पढ़ाना सिखाएं। जैसे हमें याद है कि जब ट्वेल्थ में मेरी सिस्टर पढ़ती थी तो उस टाइम जो लड़की पास होती थी उसे बीस हज़ार रुपये मिलता था ट्वेल्थ पास होने पे। वाह, उस टाइम पे ट्वेल्थ पास होने पे बीस हज़ार, ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने जा रही है तो भी दस से बीस हज़ार की सहायता मिलती थी। अब जब इतना पैसा मिल रहा है तो पेरेंट्स का सरकारी स्कूल में पढ़ाने का खर्चा पाँच हज़ार साल भर का, पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट देखते थे, इसलिए वो पूरी कोशिश करते थे कि बच्ची को पढ़ाते थे कि पंद्रह हज़ार उसको मिल जाएगा। इस लालच में एटलीस्ट उन्होंने ट्वेल्थ तक भेजा, थोड़ी और लालच दी गई तो लोगों ने ग्रेजुएशन तक भेजा। टेंथ में बोला गया था कि दस हज़ार रुपये और एक साइकिल मिलेगी। अब सोचिए एक साइकिल और तो साइकिल से आने जाने का हो गया और दस हज़ार रुपये मिल रहा है। तो इन सब लालच को देख के गांव में, रूरल इलाकों में पेरेंट्स ने भेजना शुरू किया, जिससे एटलीस्ट हर एक बच्ची टेंथ तक पढ़ लेती है। ये बड़ी अच्छी बात रही, इन, ये अच्छा इनिशिएटिव रहा। Establishment of Navodaya Vidyalaya in each district. हर एक डिस्ट्रिक्ट में नवोदय विद्यालय हो गए, जो बच्चा इस स्कॉलरशिप टेस्ट को पास करता है वो इन नवोदय विद्यालय में पढ़ता है।
Development of vocational stream to occupy large number of high school student with the occupation related. अब वैसे कि बच्चा टेंथ तक तो पढ़ लिया, कई जगहों पे ये बहुत अच्छे से चलते हैं और कई जगह पे केवल नाम मात्र के चलते हैं। तो उसने जो पढ़ाई की उससे रिलेटेड उसको स्किल सिखाई जा रही है, केवल किताबी कीड़ा नहीं रह गया, वो स्किल सीख रहा है, नई स्किल को डेवलप कर रहा है ताकि उससे फिर वो क्या कर सके, कोई ऑक्यूपेशन, कोई जॉब स्टार्ट कर सके। तो ये अच्छी बात है। The plan outlay on education has increased from 151 crore in the first plan to 3766.90 crore in 11th. तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में जहां पे education को एक सौ इक्यावन करोड़ दिए गए थे, वो बढ़ा के इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान तक three seven six six nine zero crore. ये जब भी बात करें तो याद रखिएगा इलेवेंथ हो या ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान हो, उस टाइम पे कांग्रेस गवर्नमेंट रही होगी, क्योंकि फाइव ईयर प्लान यही कांग्रेस के पॉलिसी में फॉलो किया जाता है। बाकी बीजेपी में नीति आयोग है तो वन ईयर प्लानिंग पे ये लोग चलते हैं, ठीक है। तो ये फर्क है। अब देखिए जीडीपी इंक्रीज हुए 0.64% इन 1952 टू 3% इन 2015-16। जीडीपी में ग्रोथ ज़्यादा हुई है। It has remain stagnant around 3% from the past few year. लेकिन प्रॉब्लम यह है कि एक्सपेंडिचर जो education पे है उसको नहीं बढ़ाया गया है। बढ़ा तो, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Education पे जितने पैसे खर्च करने चाहिए सरकार उतने पैसे नहीं खर्च करती, ठीक है। लिटरेसी की बात करें तो लिटरेसी का मतलब होता है ability to read and write, doesn't matter in any language, any vernacular language. आप किसी भी भाषा में अगर अपना नाम लिख सकते हैं और रीड कर सकते हैं तो आप लिटरेट माने जाते हैं। हमारे यहाँ अभी लिटरेसी का स्टैंडर्ड यही है, फिर वो fourth pass, fifth pass, six pass वाला स्टैंडर्ड नहीं है। If you can read and write your names, okay, needed for citizen to perform their duties and enjoy their rights properly. Literate होने से क्या होता है, आपको अपने हक के बारे में पता होता है, फिर आप अपने हक के लिए लड़ लेते हैं। आपको पता ही नहीं कानून क्या है, कोई कुछ भी कह के आपसे पैसे ऐंठ सकता है। Literacy among male is nearly 16.6% higher than the females and it is about 61% higher in the urban areas as compared to rural. पहले तो मेल और फीमेल में मेल ज़्यादा लिटरेट होगा, कितना, 16.6% ज़्यादा। इवन अर्बन एरियाज में भी 16.1% हायर Education है मेल्स में कंपैरिजन टू फीमेल्स। तो ये दिक्कत हो गई आपकी कि क्या होता है, 16% का गैप हर जगह दिख रहा है कि हर जगह चाहे अर्बन हो या रूरल मेल्स की लिटरेसी ज़्यादा है। In 2011 literacy rates varied from 94% in Kerala. अच्छा, स्टेट टू स्टेट वेरी करता है सबसे ज़्यादा। भाई 2011 का ही सारा डेटा हम लेते हैं क्योंकि अभी तक सेंसस नए आए नहीं हैं, तो हमेशा बेस ईयर 2011 में हुए जो भी आंकड़े आए हैं उसी का डेटा लिया जाता है। तो 94 परसेंट केरला में और 62 परसेंट बिहार में है। तो हर एक स्टेट वाइज भी यहाँ पे वेरिएशन है। कुछ स्टेट की, स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसीज अच्छी थी तो वहाँ के लोगों की लिटरेसी अच्छी है। भाई स्टेट गवर्नमेंट शिक्षा में अगर स्टेट गवर्नमेंट का रोल अच्छा नहीं रहा तो वहाँ पे पिछड़ापन तय है, क्योंकि ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के हक में आता है। तो ये देखिए 1951, 1961 अलग अलग डेटा है पर्सन वाइज, मतलब ओवरऑल जब पर्सन की बात करते हैं ओवरऑल, लेकिन जब उसी में मेल फीमेल बाइफर्केशन करते हैं तो चाहे आदि से लेके अनंत तक अभी भी फीमेल्स का रेशियो मेल से कम है। धीरे धीरे ये बढ़ रहा है। हो सकता है 2022-23 में जब भी चौबीस, बाईस तेईस क्या चौबीस हो गया, 2025-26 में जब भी डेटा आए तो उस डेटा से यहाँ पे कुछ चेंज देखने को मिले, उन नए डेटा से यहाँ पे चेंज देखने को मिले, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखते हैं अब बात करते हैं और क्या education में स्टेप्स लिए गए। तो भाई देखिए प्राइमरी स्कूल जो वन टू एट तक के बच्चों को पढ़ाया जाता है, ठीक है, उनको एक्सपांड किया गया 8.41 लाख इन 2015-16। लेकिन इतना ह्यूज एक्सपांशन कर तो दिया गया, लेकिन education की क्वालिटी बहुत पुअर रही और इसी रीजन से कई सारे बच्चे हाई स्कूल के बाद ड्रॉप आउट कर लेते या बिफोर द टेंथ क्लास उन्होंने या एट्थ क्लास छोड़ दिया, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में चले गए, क्योंकि जो क्वालिटी है education की उसका लेवल कुछ भी खास नहीं है। तो क्योंकि क्वालिटी ऑफ education खास नहीं है तो इन बच्चों का फ्यूचर बड़ा ही ज़्यादा डार्क में जाता है। तो केवल स्कूल खोलना इंपॉर्टेंट नहीं है, स्कूल खोलने के साथ साथ उस पर वर्कआउट करना भी ज़रूरी है। फिर चलाया गया है सर्व शिक्षा अभियान 2010 में। ये एग्जाम में पूछा जाएगा कि what was सर्व शिक्षा अभियान, जिसे आप कहते हैं सब पढ़ें सब बढ़ें। क्या कहते हैं? सब पढ़ें सब बढ़ें, ये लिखा रहता है, ठीक है, सब पढ़ें सब बढ़ें। इसमें क्या गया कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर, मतलब वन से एट्थ ईयर तक के क्लास के बच्चों को सरकार फ्री में education देगी अगर वो सरकारी स्कूल में पढ़ता है, प्राइवेट में नहीं, ठीक है, ये फॉलो भी होता है। To increase the enrolment ratio, enrolment का मतलब कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा आए, ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन हो। ब्रिज कोर्स चलाए गए, back to back school camp रखे गए कि आप बच्चों को स्कूल भेजिए। इवन टीचर्स को बोला गया कि जाके घर से बच्चों को लेके आओ अगर बच्चा नहीं आता है। गांव के प्रधान के साथ मिल के ये प्रेशर डाला गया कि भाई जो बच्चे नहीं जाते स्कूल उनके माँ बाप को समझाओ, कैंप लगाओ कि स्कूल भेजना जरूरी है, तो वो बच्चे धीरे धीरे स्कूल आने लगे। फिर तमिलनाडु ने सबसे पहले मिड डे मील स्टार्ट किया, ठीक है।
फिर कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि ये हर जगह फॉलो किया जाना चाहिए कि बच्चों को दोपहर का भोजन भी दो ताकि आप education के साथ हेल्थ पे भी फोकस करें। हालांकि मेन्यू सिक्स डेज का अलग अलग लिखा रहता है, खिलाते ये लोग खिचड़ी हैं, मोस्ट ऑफ द फेमस भोजन खिचड़ी या चावल या कुछ भी मिला के बना देते हैं कई बार, और लिखने को तो दूध भी लिखा रहता है उसमें, तो बच्चों का राशन भी खा जाते हैं ये लोग, बच्चों का राशन खा जाते हैं। इम्प्लीमेंटेड टू इनकरेज अटेंडेंस, हालांकि इससे अटेंडेंस और रिटेंशन बढ़ गया। क्यों? क्योंकि भाई अब पहले क्या होता था, दोपहर में खाने के लिए बच्चा घर जाता था, माँ खेत में है मजदूरी कर रही है, बच्चा वहाँ गया, माँ ने कहा चलो अभी बनाऊंगी तो खिलाऊंगी, तो बच्चा दोपहर के बाद स्कूल ही नहीं आया। अब क्या है कि कई लोग इस लालच में भेजते कि जा जा स्कूल में खाना खाने को मिलेगा। अगर मान लीजिए घर पे अच्छा खाने की स्थिति नहीं है तो बाहर वहाँ पे खाना मिल रहा है ना, तो इस रीजन से भी बच्चा एक बार गया, भूख लगी वहीं खाना खाया, फिर वहीं स्कूल में पढ़ा और शाम को घर आया। तो इससे क्या हो गया कि स्कूल में उसका रिटेंशन बढ़ गया। डेली स्कूल जाने की अगर खाना अच्छा मिलने लगा तो बच्चा खाने के भी लालच में जाएगा, क्योंकि हो सकता है कई परिवारों में आज भी खाने का उतना अच्छा व्यवस्था नहीं है। ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, Endeavor to raise the country's gross enrollment ratio is higher education in the age group. अच्छा देखिए क्या था कि अगर टेंथ तक बच्चा पढ़ भी ले रहा है या ट्वेल्थ तक, तो उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए बहुत कम बच्चे जाते हैं। तो हायर education का भी एक चिंता बढ़ा कि भाई इसका एनरोलमेंट कैसे बढ़ाया जाए। तो इसके लिए क्या पाया गया कि 18 से 23 साल के बच्चे इसमें आते हैं, ईयर्स 25%, 25.2% और 2017-18 में ये टारगेट 30% पहुंचा है। तो देखिए मतलब कहने का ये है कि ये जो GER है, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, मतलब हर एक लेवल पे प्राइमरी से लेके ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन तक education को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने काफ़ी काम किए हैं। इंप्लीमेंट हो या ना हो बट कोशिश पूरी की गई है। ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लानिंग में क्या किया गया, increase access quality and adaptation of state specific curriculum modulation. State specific का मतलब हर एक स्टेट का अपना कल्चर है, अपना एक बोर्ड है हर एक स्टेट का। तो स्टेट वाइज क्या कल्चर, जो जियोग्राफिकल एरिया है वो भी चेंज है, क्लाइमेट है चेंज है, तो क्या वहाँ पे चेंजेस किए जाएं जो वहाँ के अकॉर्डिंग सूटेबल हो, उस पर फोकस किया गया है। Vocationalization and networking to use the information technology, क्योंकि आईटी सेक्टर इंडिया में एंटर कर चुका था, तो आईटी की इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर की नॉलेज, इंटरनेट की नॉलेज सिखाना स्टार्ट हुआ। The plan also focus on distance education, convergence of formal, non formal and distance and IT education institute. Distance education का मतलब आप कहीं दूर रहते हो, स्कूल आना जरूरी नहीं, आप अपना काम भी कीजिए, वहां जैसे सीखते देखिए, आप पेपर दीजिए, आपका डिग्री वही वैलिड है। जैसे आजकल एनआईओएस चलता है, एनआईओएस बोर्ड भी उसी तरह का है कि अगर आप इलेवंथ में फेल हो गए, ट्वेल्थ में एडमिशन नहीं मिलेगा तो आप एनआईओएस बोर्ड से कीजिए, इक्वल सर्टिफिकेशन होता है। Increment in the number of universities and institution of the higher learning and specialized area. बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़, आई आई टीज़, एम्स अलग-अलग खोले गए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे एनरोल कर पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हायर education की तरफ बढ़ पाएँ। तो एक्सपांशन हो रहा है, धीरे-धीरे education के लेवल को सुधारा जा रहा है। कंक्लूजन यही है, the catalyst action of education in the complex and dynamic growth progress needs to be planned meticulously and executed with a great sensitivity. Catalyst action का मतलब अचानक से लिए गए एक्शन से काम नहीं बनेगा। आप स्लो ग्रोथ रखिए, नो इशू, बट याद रखिएगा कि execute with the great sensitivity, इसका एग्जीक्यूशन अच्छा होना चाहिए। ऐसे नहीं कि दस हज़ार स्कूल खोल दिए, टीचर ही नहीं है, स्टाफ ही नहीं है, ऐसे नहीं। जो भी आप लेते हैं डिसीजन उसमें सेंसिटिविटी होनी चाहिए, वेल प्लान्ड होना चाहिए, top to the grass root, each and every point should be crystal clear, only then it will work, otherwise everything is vain. तो quality of population में हमने क्या पढ़ा? Education के बारे में पढ़ा। यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। अब हम पढ़ेंगे quality of population में Health के बारे में। Health के बारे में भाई देखना है तो Health में क्या हाल है। अगर आप हेल्दी पर्सन हैं तो आप क्या होगा, आपका पोटेंशियल ज़्यादा होगा, ठीक है। हेल्दी का मतलब potential to fight with the illness, और वहीं अनहेल्दी का मतलब आप एक लायबिलिटी हैं, आपकी खुद की दवा चल रही है, आपके ऊपर खर्चे हो रहे हैं, आप कमा नहीं रहे हैं, आप फैमिली के ऊपर एक फाइनेंशियल प्रेशर पुट कर रहे हैं, कंट्री के ऊपर भी एक बर्डन बन गया है। तो देखिए भाई, इंपॉर्टेंट टर्म्स कुछ आपको पता होने चाहिए जो आप Health के बारे में पढ़ने वाले हैं। पहले लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट क्या होती है, ये रिफर्स करता है कि एक पर्सन कितने ईयर तक जी सकता है, एक एक्सपेक्टेशन होता है। हर एक कंट्री की लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट वहाँ के खाने पीने, education, Health और इन्वायरमेंट को देख के डिसाइड की जाती है अप्रॉक्स में। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का मतलब refers to the death of a child under one year of age. कई बार बच्चे पैदा होने के एक साल के अंदर मर जाते हैं, मतलब या तो बच्चा हेल्दी नहीं था, या तो उसकी दवा सही नहीं हुई, या माँ हेल्दी नहीं थी। तो वो भी दिखाता है कि वहाँ पे हेल्थ सिचुएशन उस कंट्री की क्या है। तो अगर ये, आ, मान लीजिए भाई हंड्रेड या थाउजेंड बच्चों में, हंड्रेड बच्चों में दो बच्चा मरता है और एक कहीं बीस बच्चा मरता है या थाउजेंड बच्चे में, तो फिर ये वाला कंट्री ज़्यादा हेल्दी हुआ रादर देन दिस, ठीक है। Birth rate, number of babies born for every thousand people during a particular period of time, सब कुछ कैलकुलेट किया जाता है एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम पे। तो बर्थ रेट ज़्यादा है और डेथ रेट कम है तो पॉपुलेशन बैलेंस गड़बड़ हो जाएगा, लेकिन डेथ रेट कम है इसका मतलब आपका हेल्थ सिस्टम अच्छा है। Number of people of thousand who die, so सबको थाउजेंड पे कैलकुलेट किया जाता है। चलिए, Improvement in the health status of the population ये किसी भी कंट्री की प्रायोरिटी होनी चाहिए। आवर नेशनल पॉलिसी एम क्या किया है भाई हमारी नेशनल पॉलिसी में? हेल्थ केयर पे, फैमिली वेलफेयर पे, nutrition services with a special focus on the under privilege segment of the population. तो सरकारों ने जितने भी रूल बनाए हैं, कोशिश की गई कि जो अंडर प्रिविलेज पॉपुलेशन है, जिनके पास उतनी सुविधाएँ नहीं हैं, पिछड़े हैं, उनकी फैमिली प्लानिंग से लेके हेल्थ केयर से लेके मुफ्त इलाज तक की सुविधाएँ सरकारों ने रखी हैं। Our last five year decades India में क्या हुआ है? वास्ट हेल्दी इंफ्रास्ट्रक्चर बना है। ऐसा नहीं है हर साल हॉस्पिटल खुल रहे हैं, एम्स खुल रहे हैं, लेकिन पब्लिक की भीड़ के आगे वो भी एग्जीक्यूशन में कमी है। Also developed the manpower required at primary, secondary, tertiary as well as in the private sector भी। हेल्थ में प्राइवेट सेक्टर काफ़ी तेज़ी से बम्प किया है। प्राइवेट हॉस्पिटल सरकारी हॉस्पिटल से दस गुना खुल चुके हैं और आपको पैसे लगते हैं बट हेल्थ सर्विस मिल जाती है, लेकिन आपके पास पैसे होने चाहिए। तो इससे हमारे यहाँ लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट 68.3 हो गई है, मतलब एटलीस्ट 70 साल एक इंसान जिएगा, 2014 का डेटा कहता है। Infant mortality rate has become down 147 in 1951 to 34। बहुत अच्छा हो गया यार कि मतलब पूरे ओवरऑल कंट्री की बात करेंगे कि थाउजेंड में 147 मरते थे, अब ये कितने हैं, 34 हैं। तो ऐसा नहीं हेल्थ इंप्रूव नहीं हुआ, लेकिन ये भी स्टेट वाइज वेरी करेगा, किसी स्टेट में बहुत कम है, किसी स्टेट में बहुत ज़्यादा है। Crude birth rates has dropped to 20.4 and death rate to 6.4 within the same duration of time. इसी ड्यूरेशन में बर्थ रेट में भी कमी आई है, क्योंकि अब लोग तीन चार बच्चे नहीं, फैमिली प्लानिंग सबका, फैमिली प्लानिंग सभी करते हैं, ठीक है। तो अब जो ग्रोथ है वो उतनी तेज नहीं है, ठीक है। अब एक बच्चे दो बच्चे से ज़्यादा लोग नहीं करते, तीन चार बच्चे वाली फैमिली, पांच बच्चे वाली फैमिली खोजने पे मिलेगी, वैसे नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। और डेथ रेट भी कम हुआ है क्योंकि मेडिकल फैसिलिटीज़ बढ़ गई हैं, दवाओं की फैसिलिटीज़ बढ़ गई है, तो ऐसा नहीं है। But there are many places in India which do not have even have the basic facility. There are only 381 medical colleges in the country and 301 dental college. तो ऐसा भी नहीं है, आंकड़ों में बेहतर तो हुआ है लेकिन बेहतरीन नहीं है, हम बेहतरीन नहीं है अभी, we are so far from those facilities which we should have. तो क्या हाल है भाई? इसी रीजन से हमें अभी प्राइवेट और सरकारी सेक्टर्स को मिलके इसमें काम करना पड़ेगा। सरकारों को, जैसे सरकारों ने कई सारी योजनाओं को प्राइवेट हॉस्पिटल से भी पैसअप किया है, जो आपका आयुष्मान कार्ड है वो कई सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी वर्क करता है। हालांकि उसमें सबसे बड़ा घोटाला निकला है कि मरे हुए लोगों के नाम पे भी बीमार दिखा के आयुष्मान कार्ड से सरकार से पैसा लूटा गया है। तो वन ऑफ द सबसे बड़ा घोटाला निकल गया आयुष्मान कार्ड। कई लोगों को तो फायदा हुआ है, लेकिन कहते हैं ना सरकार क्या करे, सरकार ने लॉन्च तो कर दिया, लोकल लेवल पे इतनी धांधली है कि मरे हुए जिनका कहीं नाम ही नहीं है, हॉस्पिटल भी नहीं है, उनके भी आयुष्मान कार्ड से पैसा निकाला गया है। तो जम के लूटपाट हुई है और इसमें अधिकारी मिले होते। कहते हैं ना कि अगर एग्जीक्यूटिव सही ना हो तो सरकार ऊपर से चिल्ला के मर जाए, नथिंग कैन बी डन। तो अब ये था हमारा हेल्थ और education के बारे में। हम अपकमिंग लेक्चर में अनएम्प्लॉयमेंट और इसके इट्स टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे कि अनएम्प्लॉयमेंट का क्या इफेक्ट है इंडिया में और इसके क्या सोल्यूशंस हैं। सो आज के लिए इतना ही। बाय एवरीवन, मिलते हैं आपसे अपकमिंग वीडियोस में। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक एंड शेयर करें। Have a good day, bye.